Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। ये देखिए, ये ऊपर की टॉप है पोंचो हमारी। आप सिर्फ़ पोंचो भी बना सकते हैं। और ये है पैंट के लिए। मैंने अभी कुछ भी स्टिच नहीं किया जिसे मैं आपको ऐसे दिखा सकूँ। ये देखिए, सिंपल सा हमने सीधा सा पीस बनाया है, बस यहाँ से इसे डिवाइड कर दिया। आप पूरी वीडियो देखिए, मेज़रमेंट आपको सभी साइज़ में मिल जाएगी और ऐसा नहीं है कि कुछ गलत। ये देखिए, यहाँ पे सभी साइज़ के कान्हा जी बैठे हुए हैं, तो किसी भी साइज़ में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप सभी साइज़ के लिए आसानी से बना सकते हैं। और ये रही हमारी कैप, ये है कैप। तो मैंने सभी साइज़ में सभी साइज़ में मेजरमेंट बताई है वीडियो में, आप देखें। कैप में मैंने देखिए यहाँ से ऐसे ये अपने धागे को कट करके इसी में सुई डाल दी है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले इस तरह से एक नॉट लगाएँगे। और मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में स्टिचिंग इसलिए ऐड कर दी है जिससे आपको देख के पता चले कि ये कितना ईजी है बनाना। बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। और देखिए यहाँ पे इसकी सिलाई किस तरह से करेंगे, ये सभी फंदे को अपनी इस सुई में ले लेंगे इस तरह से। और आप चाहें तो यहाँ पे सभी फंदे को ऐसे गिरा के फिर सुई में ले सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे गिरा दिया और गिराने के बाद मैं यहाँ पे अपनी सुई में ले लूंगी। अगर आप बिगनर हैं तो यहाँ पे आप गिराने की जगह पे इसे एक एक करके उठा सकते हैं। और अगर आप बिगनर नहीं हैं तो इस तरह से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। बहुत ही आसानी से ये हमारा बन के रेडी होगा। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे यहाँ से निकाल लिया। अब जहाँ से हमने स्टार्टिंग की थी वहीं पे हम लाके इसे इस तरह से अटैच करेंगे। ये हमारा यहाँ पे अटैच हो गया। यहाँ पे हमने नॉट लगानी है। ये देखिए, ये इस तरह से हमने यहाँ पे नॉट लगा दी। और नॉट लगाने के बाद यहाँ पे हमने इसे सिल देना है। देखिए, ये दोनों हिस्सा पकड़ के हम यहाँ से इस तरह से सिलेंगे। ये ऐसे करके हमें यहाँ पे इसे सिलना है। बहुत अच्छी फिटिंग आती है इसकी और बहुत ही खूबसूरत लगती है पहनाने पे। मैंने सभी साइज में मेजरमेंट बताई है, आप सेम मेजरमेंट फॉलो करके किसी भी साइज के लिए बनाएं। बहुत ही खूबसूरत सी आपकी कैप बन के रेडी होगी। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे हाफ इंच का लगभग गैप देते हुए और सिल देंगे। ये हमने यहाँ पे एंड तक इसे स्टिच कर दिया। ये देखिए, ये हमने नॉट लगा दी। नॉट लगाने के बाद ये हमारी कैप रेडी हो गई है। मैं यहाँ पे इसे कट कर दूंगी और कट करने के बाद ये देखिए इस तरह से हम इसे सीधा करेंगे। और सीधा करने के बाद मैंने यहाँ पे ये एक पॉम पॉम बनाई है। पॉम पॉम बनाना मैंने पहले अपनी काफ़ी सारी वीडियो में बताया, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं बताया है। इसे हम यहाँ पे इस तरह से चिपका देंगे या सिल देंगे। तो ये हमारी कैप रेडी हो गई। अब मैं आपको पैंट दिखा देती हूँ कि किस तरह से रेडी करनी है पैंट। तो ये हमने अपने इसमें नॉट लगा ली धागे में। अब ये देखिए इस तरह से हम इसे ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद इसे हम ये ऊपर से थोड़ी दूर हमें खुला छोड़ना है और नीचे से भी थोड़ी दूर खुला छोड़ना है। बीच में बस थोड़ी दूर हमें इसे स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से हम इसे बीच में थोड़ी दूर सिल देंगे। ये देखिए बहुत आसानी से ये सिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको।
आप इसी तरह से सभी साइज़ में सिल दें इसे, किसी भी साइज़ में आप बना रहे हैं, सभी साइज़ में सिलाई आपकी यही रहेगी। ये देखें, ये हमने यहाँ पे इसे इस तरह से सिल दिया, लगभग हमने डबल सिलाई ही लगा दी है। ये देखें, यहाँ पे ये हमारा सिल गया। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद ये देखें, ये वी पे इसे इस तरह से सेट कर देंगे। और सेट करने के बाद इस वी पे हमें इसे सिल देना है। तो ये देखें, ये इस तरह से यहाँ पे ऐसे करके हम इसे एंड तक सिलेंगे। ये हमने यहाँ तक सिला इसे और यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे। अच्छे से टाइट करके दो तीन बार सिल के यहाँ पे तब नॉट लगाएँ आप। ये देखें, यहाँ पे हमने नॉट लगा दी और नॉट लगाने के बाद फिर से अपनी सुई को यहाँ से इस तरह से ले आएँगे तो यहाँ पे हमारी सिलाई भी डबल हो जाएगी और हम यहाँ सेंटर में भी आ जाएँगे। ये देखें, ये हम सेंटर में आ गए हैं और फिर हमें इधर इस साइड के वी पे भी सिल देना है इसे। देखिए, ये इस तरह से हम इसे इधर से भी सिल देंगे। ये बहुत आसानी से सिल जाएगा। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे इसे सिल दिया। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग वीडियोस देखते हैं, वीडियो पसंद आती है, वीडियो को लाइक भी करते हैं, बट चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते हैं। प्लीज़ आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें। 85% लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। सोचें 85% लोग वीडियो देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब किया करें चैनल को। ये देखिए, ये हमारा हो गया, ये हमारी पैंट रेडी हो गई। ये देखिए, बहुत ही आसानी से और बहुत ही खूबसूरत सी हमारी पैंट रेडी हुई है। अब हम क्या करेंगे, ये एक डोरी बना के हम यहाँ इसमें डाल देंगे। डोरी हमें किस तरह से बनानी है मैं आपको वो भी बता देती हूँ। हाथ से ही बनाना, आप इसी तरह से लंबी सी डोरी बना लें। ये देखें, ये इस तरह से हमें धागे को लेना है। यहाँ पे हमने एक नॉट लगानी है, ये हमने नॉट लगा ली और नॉट लगाने के बाद हम इसे ऐसे थोड़ा सा ढीला करेंगे और इसमें से अपनी दो उंगली डाल के इस तरह से इसके बीच से हम अपने धागे को निकाल देंगे। अब देखिए, यहाँ से आपका ये धागा जो निकल के आया है, ये हमारी पूरी प्रॉपर नॉट है। इसे ही हम ढीला करेंगे और बस इसी पे देखिए इस तरह से हम बनाते चले जाएँगे। ये देखिए, ये इस तरह से हमारा डोरी बनती चली जाएगी। अगर आप नहीं बना पा रहे हैं तो सिंपल सा धागा आप इसकी कमर पे डाल सकते हैं। देखिए डोरी बन गई। और अगर आप नहीं बना पाते हैं तो देखिए सुई धागे से ऐसे इसकी कमर में पूरा धागा डाल लें। तो मैं यहाँ पे डोरी डालूंगी, इसे भी मैं साइड करती हूँ और जल्दी से मैं आपको पोंचो भी सिल के दिखा देती हूँ। तो देखिए, इसे सिलना और भी इजी है। हम क्या करेंगे, ऐसे इसे मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद सबसे पहले इसके ये कॉर्नर्स हमें स्टिच करने होंगे। ये देखिए, यहाँ से हमने इसे अच्छे से नॉट लगा के स्टिच कर दिया, जिससे इसके खुलने के कोई चांसेस ना हो। और उसके बाद ये ऊपर वाला हिस्सा हम सिलेंगे। ये देखिए, बहुत लंबी लंबी सिलाई ना लगाएं आप कि बहुत बड़ी बड़ी सिलाई लगा दी आपने। ऐसे हमें यहाँ पे पास पास ही सिलाई लगानी है। और अभी मैं पहना के दिखाऊँगी, आप देखिएगा कितनी खूबसूरत लग रही है हमारी ड्रेस पहनाने पे। और इस तरह से हम इसे यहाँ पे सिलेंगे, ऊपर तक हमें ऐसे ही सिलना है। ये सेंटर में हमने एक जगह इसे फंसा लिया जिससे खुलने के कोई चांसेस ना हो। ये देखें, ये हमने इसे ऊपर तक सिल लिया। और ये पहनाने में बहुत ईजी है, बहुत आसानी से आप इसे पहना सकते हैं गोपाल जी को। ये हमने यहाँ पे इसकी सिलाई लगा दी। बस अब मैं यहाँ पे नॉट लगा के इसे कट कर दूंगी और सेम तरीके से हम दूसरी साइड भी इसे सिल देंगे। देखिए इस तरह से हमने नॉट लगा दी और यहाँ पे इसे कट कर देते हैं। अब इसी तरीके से हम ये वाली साइड भी सिल लेके चलिए सिल लेती हूँ, फिर पहना के दिखाऊंगी आपको। ये देखिए हमने यहाँ पे कैप के ऊपर एक ये स्टोन बटन लगा दी है और इसमें हमने डोरी डाल दी और पोंचो को भी हमने सिल के सीधा करने के बाद इस पे भी तीन स्टोन बटन लगा दी है। सबसे पहले हम इनकी पैंट पहनाएंगे। तो किस तरह से पहनानी है ये देखें, ये एक पैर में डाल लें आप, पहले पूरा एक पैर में डाल लें, फिर यहाँ पे आप इसे दूसरे पैर में डालें, कोई दिक्कत नहीं होती। आगे से हमने खुला रखा है थोड़ा सा, तो पहनाने में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप पहना सकते हैं। अब ये जो डोरी है वो देखें, ये डोरी जो है वो एक इस साइड से आ जाएगी और एक इस साइड से, ऐसे करके हम इसे बांधेंगे तो फिटिंग हमारी अच्छी आएगी। ये देखें, ये हमने यहाँ पे डोरी बांध देनी है। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनती है और बहुत आसानी से बना सकते हैं आप इसे। ये हम यहाँ पे बांधेंगे, ये हमने यहाँ पे देखिए इसे बांध दिया। और बांधने के बाद अब हम ये पोंचो पहनाएंगे। पोंचो देखें कोई दिक्कत नहीं होगी, सिंपली इस तरह से आपको गले में डाल देना है गोपाल जी के। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से इन्हें फिट आ जाती है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फिट आ गई इन्हें। और साथ में ये कैप, ये इस तरह से कैप भी बहुत अच्छे से फिट आ जाएगी। ये देखिए, तो इस तरह से करके यहाँ पे आप बना सकते हैं। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बता देते हैं बनाना सभी साइज के लिए मेजरमेंट चार्ट भी यहाँ पे। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो कलर में ऊन ले लिया है, वाइट और रेड कलर में, और ये हमने नौ नंबर की सिलाई ली हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम वाइट कलर से फंदे डालना स्टार्ट करेंगे। अब देखिए हमें सबसे पहले वाइट कलर से फंदे डालने हैं। तो देखिए ये कम वाली साइड हमने इधर कर ली है और अपने गोले वाली साइड अपने राइट हैंड में ले ली है। अब देखिए किस तरह से डालना है फंदे। यहाँ पे ये ऐसे करके हमने फंसाया और फिर इधर से हमने इसे सिलाई के ऊपर लपेटा, ये हमने निकाल दिया। ये देखिए हमने एक फंदा डाला, फिर ये हमने किया इधर से डालना और इसे निकाल दिया। आप ढीले ढीले फंदे डालें, बहुत टाइट फंदे नहीं हमें डालने हैं। ये देखिए ये हमने तीन फंदा डाला, ये हमारा चौथा फंदा हो गया, ये हमारा पांचवा फंदा हो गया, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां, ये नौ, ये हमारा दस फंदा हुआ, ये ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस और ये लास्ट बीस। हमने यहाँ पे बीस फंदा डाल दिया है। हम ये बना रहे हैं छः नंबर के कान्हा जी के लिए। छः नंबर के कान्हा जी के लिए हमने यहाँ पे बीस फंदे डाले हैं। सभी साइज़ में आप मेजरमेंट देख लें। ज़ीरो साइज़ में आपको आठ फंदे डालने हैं। एक नंबर में दस, दो नंबर में बारह, तीन नंबर में चौदह, चार नंबर में सोलह, पाँच नंबर में अट्ठारह, छः नंबर में बीस, सात नंबर में बाईस, आठ नंबर में चौबीस, नौ नंबर में छब्बीस और दस नंबर में डायरेक्ट हमें तीस फंदे डालने हैं। क्योंकि कान्हा जी का साइज़ अचानक से बहुत तेज़ी से बढ़ता है। अब देखिए किसी भी साइज़ के लिए आप बना रहे हैं, यहाँ पे आपको दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी ही बुननी है, चाहे आप किसी भी साइज़ के लिए बनाएं। ये देखें, ये इस तरह से हम यहाँ पे बुनेंगे। ये हमने एक फंदा बुना, ये दो सभी फंदे को उल्टा उल्टा बुन के हम अपनी ये वाली सिलाई निकालेंगे। ये देखें, इस तरह से बहुत आसानी से आप ये ड्रेस बना सकते हैं किसी भी साइज़ के लिए। और मेरे पास सभी साइज़ के कान्हा जी हैं, तो मैं कुछ आपको अंदाज़ा नहीं बता रही हूँ कि आपको मेजरमेंट मैंने ऐसे अंदाज़न लिख के बता दी है। नहीं, आप किसी भी साइज़ के लिए बनाएं, आपका आसानी से बन जाएगा। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर हैं तो आपको पता ही होगा, बट अगर आप नए हैं तो आप इजीली भरोसा करके आसानी से बना सकते हैं किसी भी साइज़ के लिए। ये देखें, इस तरह से हम यहाँ सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। बहुत आसानी से ये बन जाती है ड्रेस और बहुत ही खूबसूरत लगती है। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और आप में से काफ़ी सारे लोग पूछते हैं, दीदी या ये कौन सा वुल है, कॉटन है? तो ये कॉटन नहीं है गाइस, ये वुलन ही है, ये कॉटन की थ्रेड नहीं है। ये देखें, काफ़ी सारे लोग पतला समझ के मैंने डबल करके यूज़ किया है, तो लोगों को लगता है कि मैंने कॉटन की वुल ली है, सॉरी कॉटन की थ्रेड ली है। ये देखें, ये हमने यहाँ पे सभी फंदे को उल्टा उल्टा बुन दिया। अब मैं यहाँ पे एक सिलाइयाँ और उल्टी उल्टी बुनूंगी। ये हमने यहाँ पे इस तरह से बुनना है। ये देखें, दो सिलाइयाँ हम उल्टी उल्टी बुनेंगे स्टार्टिंग में, चाहे आप किसी भी साइज के लिए बनाएं, बड़े से बड़े साइज और छोटे से छोटे साइज में आपको ये दो सिलाइयाँ बुननी ही बुननी है। ये देखें, और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो देखते हैं, आप लोग को वीडियो भी अच्छी लगती है, बट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब किया करें। आपकी एक सब्सक्रिप्शन से हमें काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है। जल्दी ही दो लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। ये देखिए, हमने यहाँ पे दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुन दी। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए, ये जो हमने स्टार्टिंग में फंदा डाला था वो वाला थ्रेड है और ये हमारे मेन थ्रेड से हम इसे बाँध देंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने नॉट लगा दी। बस हम इसलिए कर रहे हैं जिससे हमारा यहाँ पे थ्रेड निकला निकला ना लगे। बहुत ज़्यादा थ्रेड निकल के आता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए, हमने अपने ऊन को यहाँ पे बाँध दिया और बांधने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से दोनों को कट कर देंगे, एक को नहीं दोनों को ये हमने कट कर दिया। ये देखिए, ये इस तरह से हो गया है। अब हमें क्या करना है, किसी भी साइज में आपको इसी तरह से करना है, बस आपके फंदे चेंज होंगे। अब यहाँ पे देखिए हमने क्या करना है, ये हमने अपना मेजरमेंट चार्ट ले लिया है। मैं बना रही हूँ छह नंबर के कान्हा जी के लिए। तो सबसे पहले ये पाँच, दस और पाँच, मतलब कि हमें पाँच फंदा यहाँ पे हमें अब जरूरत पड़ेगी दो सेफ्टी पिन की, तो मैंने ली है। तो देखिए मैंने पाँच, पाँच, दस और पाँच लिखा है। तो सबसे पहले पाँच फंदा अपनी सेफ्टी पिन में निकाल लूंगी। ये एक, ये हमारा दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच। पाँच फंदा हमने सेफ्टी पिन में निकाल लिया। अब देखिए इसके बाद लिखा है मैंने दस, मतलब कि हमें यहाँ पे दस फंदा बुनना है। तो दस फंदा मैं यहाँ पे बुन लूंगी। ये देखिए अब मैं यहाँ पे रेड कलर लगा रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने अब रेड कलर ले लिया और यहाँ से हम दस फंदे को बुनेंगे। ये एक, ये दो, ये हमारा तीन फंदा हुआ, तीसरा वाला। यहाँ से इसे डबल लेते चलेंगे क्योंकि अगर आप छोड़ देंगे तो ये आपका खुल जाएगा। ये तीन फंदा हो गया, ये हमारा चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये छः हो गया, ये सात हो गया और ये आठ, नौ और दस। दस फंदा हमने यहाँ पे बुन लिया। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच का दस। और फिर यहाँ पे देखिए हमने लिखा है पाँच, दस और पाँच। पाँच सेफ्टी पिन में उठा लिया, दस बुन लिया और फिर हम यहाँ पे पाँच सेफ्टी पिन में उठा लेंगे। ये देखें एक, दो, आप चाहें तो एक ही सेफ्टी पिन में उठा सकते हैं, बट एक सेफ्टी पिन में आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, इसलिए यहाँ पे आप दो सेफ्टी पिन में उठा लें। इस तरह से हमने इसे उठा दिया। अब आप सभी साइज में देखें, जीरो साइज में आपको सबसे पहले दो फंदा उठाना है, फिर बीच में चार फंदा बुनना है, फिर दो फंदा उठा लेना है सेफ्टी पिन में। एक नंबर में आपको तीन फंदा उठाना है, पांच फंदा बुनना है, फिर दो फंदा उठाना है। दो नंबर में आपको तीन फंदा बुनना है, छह फंदा सॉरी तीन फंदा उठाना है, छह फंदा बुनना है, तीन फंदा फिर उठा लेना है। तीन नंबर में आपको चार फंदा उठाना है, सात फंदा बुनना है, फिर तीन फंदा उठा लेना है। चार नंबर में आपको चार फंदा उठाना है, आठ फंदा बुनना है, फिर चार उठा लेना है। पांच नंबर में आपको पांच फंदा उठाना है, नौ बुनना है, फिर चार उठा लेना है। छह नंबर में आपको पांच फंदा उठाना है, दस फंदा बुनना है, फिर पांच उठा लेना है। और सात नंबर में आपको छह फंदा उठाना है, ग्यारह बुनना है, फिर पांच उठा लेना है। आठ नंबर में आपको छह फंदा उठाना है, बारह बुनना है, फिर छः उठा लेना है। नौ फंदा में आपको सॉरी, नौ नंबर में आपको सात फंदे उठा लेने हैं, फिर तेरह बुन लेने हैं, फिर छः उठा लेने हैं। और दस नंबर में आपको आठ फंदे उठा लेने हैं, पंद्रह बुन लेने हैं और सात उठा लेने हैं। तो इस तरह से मैंने आपको सभी साइज़ में मेज़रमेंट बता दिया। अब देखिए ये जो फंदे हमने उठाए हैं दोनों साइड किनारे किनारे से, ये हमारे बैक पल्ले के फंदे हैं और ये बीच वाले जो हमने बुने हैं वो हमारे फ्रंट पल्ले के फंदे हैं। तो ये देखिए ये फ्रंट पल्ला है हमारा। अब हम यहाँ पे स्टार्टिंग करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये देखिए ये दो दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दस फंदा है। तो अब हम यहाँ पे अपनी नेट स्टार्ट करेंगे। हम बीच में नेट डालेंगे। किस तरह से नेट डालनी होती है ये देखें, यहाँ पे हम ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, चार फंदा हमने बुना और पांचवें फंदे पे नेट डाल देंगे। दस का आधा होता है पांच, तो सबसे सेंटर में आपको इस तरह से नेट डालनी है। नेट किस तरह से डालते हैं ये देखें, ये इस तरह से। अब यहाँ से हमारे फंदे बढ़ने शुरू हो गए। फिर हम इसे आगे करेंगे और ये फंदे में हमने नेट डाल दिया और इसके बाद आपके जितने फंदे बचे आप उसे सिंपली उल्टा उल्टा बुन लें। ये देखें, ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार। जरूरी नहीं है कि आपके ऐसे ही दोनों साइड बराबर बराबर फंदे बचें, इसीलिए मैंने आपको बोला कि जितने भी फंदे बचते हैं आप उसे बुन लें। अब हम क्या करेंगे, ये वाली सिलाई हमें उल्टी उल्टी ही बुननी है। तो यहाँ पे मैं अब अपना व्हाइट वाला कलर लगाऊंगी। हम दोनों कलर लेके चलेंगे, एक एक लाइन हमारी दोनों कलर से आनी चाहिए। तो देखें ये व्हाइट कलर वाला ऊन हम यहाँ पे लगा लेंगे, ये इस तरह से, और इससे हम एक सिलाई प्लेन बुनेंगे। बस आपको स्टार्टिंग में याद रखना है कि आप शुरुआत किए थे तो कितने फंदे पे आपने नेट डाली थी। मैंने चार फंदा बुना था, पांचवें फंदे पे नेट डाल दी थी। तो आपको बस यही चीज याद रखनी है। किसी भी साइज में आप बनाएं तो ये चीज याद रखते हुए चलें। इससे हमारी दूसरी सिलाई हम जब बुनेंगे तो हमें आसानी होगी। ये देखें, ये इस तरह से हम यहाँ पे सभी फंदों को बुन देंगे। बहुत ही खूबसूरत सी पोंचो हमारी रेडी होगी। आप वीडियो पूरी देखते जाएं। मैंने सभी साइज के लिए मेजरमेंट बताई हुई है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए फिर हम सीधी साइड आ गए हैं। तो फर्स्ट सिलाई जब हमने रेड कलर से बुनी थी तो चार फंदे के बाद पांचवें में हमने नेट डाल दी थी। अब इस बार हम जब बुनेंगे तो पांच फंदे के बाद छठे में नेट डालेंगे। देखें किस तरह से, ये हमने एक, दो और ये हमारा तीसरा, ये चौथा और ये हमारा पांचवा। हमने पांच फंदा बुन दिया। अब छठे फंदे में हमें नेट डालनी है। ये हमने छठे फंदे में इस तरह से नेट डाल दी और फिर हम इसे आगे करेंगे और फिर एक नेट बना देंगे। ये हमारी बन गई। फिर हम इसे आगे करेंगे और यहाँ पे जितने भी फंदे बचते हैं इन सभी को हमने उल्टा उल्टा बुन देना है।
ये देखें, ये इस तरह से बुनते चले जाएँगे। ये हमने बुन दिया। अब फिर यहाँ पे हम रेड कलर से बुनेंगे। तो ये वाली सिलाई हमें प्लेन उल्टी उल्टी ही बुननी है। ये देखें, ये इस तरह से यहाँ पे अब अब हमारे सभी हर दूसरी सिलाई में दो फंदा बढ़ रहा है। ये देखिए, इन सभी फंदे को हमने उल्टा उल्टा अब बुनना है। एकदम डिटेल में आप, मैं आपको एकदम क्लियर करके बता रही हूँ। फिर भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे बुनेंगे। और अगर आप कुछ और देखना चाहते हैं, किसी भी तरह की ड्रेस देखना चाहते हैं तो आप मुझे बताएँ, मैं ज़रूर आपको बनाना बताऊंगी। ये हमने यहाँ पे उल्टा उल्टा बुन दिया। अब देखिए हम इस साइड आ गए हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले वाले में हमने चार फंदा बुनने के बाद पांचवें मिनट डाल दिया था, फिर हमने पांच फंदा बुनने के बाद छठे मिनट डाल दिया था। इस बार हम छह फंदा बुनने के बाद सातवें मिनट डालेंगे। ये देखिए, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच और ये हमने छः फंदा बुन दिया। अब देखिए हमारी नेट भी आ गई है, तो अब हम इसमें नेट डालेंगे। ये हमने एक बार डाल दी, फिर हमने इसे फ्रंट पे किया, फिर हमने एक नेट और डाल दी। और अब इस बार फिर यहाँ पे जितने भी फंदे बचे हैं सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये देखें, ये इस तरह से हमें बुनते चले जाना है। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका मैंने आपको बताया है। ये देखें, ये हमने बुन दिया, ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई। अब फिर नेक्स्ट सिलाई हम व्हाइट कलर से एक सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बुनेंगे और फिर जब सीधे साइड में आएंगे तो देखें, पहले हमने ये चार पे, चार के बाद पांचवें मिनट डाली, फिर हमने पांच के बाद छठे मिनट डाली, फिर हमने छह के बाद सातवें मिनट डाली। जब नेक्स्ट सिलाई आएगी सीधे साइड की तो हम सात फंदा बुनने के बाद आठवें मिनट डालेंगे। ऐसे ही हमारा ये एक एक फंदा इंक्रीज होता चला जाएगा। तो चलिए मैं अब इसे बुन के लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना लंबा बुन दिया। जब हम दो सिलाइयाँ बुनते हैं तो ये हमारा एक उभर के आता है। तो देखिए आप हमने दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अट्ठारह, दो बीस सिलाइयाँ हमने यहाँ पे बुन दी है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से टर्न करेंगे और देखिए बीस सिलाई बुनने के बाद इक्कीसवीं सिलाई में हम इसे घटा देंगे। इस तरह से हमें घटाना है। ये दो फंदा एक साथ हमें बुनना है इस तरह से। ये देखिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे, बहुत ही खूबसूरत सा बनेगा। बस आपको ध्यान देना है कि जब आप फंदे डालें तो आप ढीले हाथों से फंदे डालें, टाइट हाथों से ना डालें, नहीं तो फिर वही पोशाक कान्हा जी के गले से उतरेगी नहीं। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे बनाएंगे।
ये हमारा ऐसे घटता चला जाएगा। दो फंदा हमें इस तरह से ऐसे घटाना है, फिर इस फंदे को भी अपनी इसी सिलाई में लेके और इसे भी घटा देना है। ये देखिए, बहुत आसानी से आप 10-15 मिनट में इसे बना लेंगे। झटपट बन के रेडी हो जाती है। सभी फंदे को इस तरह से हमें घटाना है। मैंने इसके पहले भी पांचों की काफ़ी सारी वीडियो शेयर की हुई है, सिलाई से भी होगी उसमें, अगर आप बनाना चाहते हैं तो ज़रूर चेक करें मेरी पुरानी वीडियोस, वो भी मैंने बहुत इजी इजी तरीके से बताया है आपको बनाना और बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये देखें, अब हम इसे घटाते हुए एंड तक आ ही गए हैं लगभग, और एंड में आते आते आपके फंदे काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। अभी मैं आपको सभी साइजेस में बता दूंगी कि कितनी कितनी सिलाइयाँ आपको बुननी है। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे घटा लेंगे। बस हमारा यहाँ पे एक दो फंदा और बचा है, ये लास्ट फंदा हमारा बचा है। बस हम इसे भी अब घटा के नॉट लगा देंगे। किस तरह से नॉट लगानी होती है, यहाँ से इसे खींचना है, खींचने के बाद इसके बीच से अपने इस धागे को निकालेंगे और निकालने के बाद इसे हम टाइट करके यहाँ पे और कट कर देंगे तो ये हमारी नॉट आ जाएगी। ये देखें, ये हमारी नॉट आ गई बस। और ये कुछ इस तरीके का हमारा रेडी हुआ है। आप देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है और पहनाने पे बहुत ही सुंदर लगेगा। अब मैं आपको इस साइड के लिए बताती हूँ कि आपको क्या करना है और कैसे बुनना है। यहाँ से अपनी सेफ्टी पिन खोलेंगे और देखें यहाँ से फंदे को इस तरह से अपनी सिलाई में, आप सिलाई में जब भी उठाएं तो आप चाहें तो डायरेक्ट पिन से भी उठा सकते हैं अगर आपको इस तरह से उठाने में दिक्कत होती है। ये देखिए ऐसे गोल गोल घुमाएंगे अपनी सिलाई को तो ये आराम से उठता चलाता है। ये देखिए हमने यहाँ पे उठा लिया और आप चाहें तो ऐसे डायरेक्ट पिन से भी उठा सकते हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे। ये देखिए, ये एक एक फंदे को आप आराम आराम से इस तरह से उठा सकते हैं। ये हमने एक फंदा निकाला, फिर ये देखिए दूसरा फंदा, और फिर इसी तरह से हमने यहाँ पे अपना तीसरा फंदा निकाला, फिर ये देखें ये चौथा फंदा और ये हमारा लास्ट पांचवा फंदा हमने निकाल लिया। ये हमारा हो गया। ये देखें ये इस तरह से हमने अपने दसों फंदे को निकाल लिया। अब चलिए मैं बताती हूँ किस तरह से बुनना है इसे। अब पहले आप देख लें कि आपको कितनी कितनी सिलाइयाँ बुननी है, फिर हम बैक वाला हिस्सा स्टार्ट करेंगे। तो हमने यहाँ पे 20 सिलाई बुनी है छह नंबर के कान्हा जी के लिए। देखिए 20 सिलाई यहाँ बुन दी है। जीरो साइज में आप आठ सिलाई बुन लें, एक नंबर में 10 सिलाई, दो नंबर में 12, तीन नंबर में 14, चार नंबर में 16, पांच नंबर में 18, छह नंबर में 20, सात नंबर में 22, आठ नंबर में 24, नौ नंबर में 26 और 10 नंबर में आप 30 सिलाइयाँ बुन लें। तो ये हमारा हो गया। अब देखिए बैक साइड आ गई है, तो इधर हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले अपना रेड कलर वाला ऊन लगा लेते हैं।
बस यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि अपने हाथ को हल्का ढीला रखना है, नहीं तो गले पे आप जब पहनाएँगे तो ये फंसेगा। तो मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आप बुने। आप फंदे भी एकदम ढीले ढीले हाथों से ही डालें। देखिए हमने यहाँ पे एक फंदा बुना, ये हमारा दूसरा फंदा, ये इस तरह से हमने उल्टा बुना, फिर तीसरा फंदा हमने उल्टा बुना, चौथा फंदा हमने उल्टा बुना और ये पांचवा फंदा भी हमने उल्टा बुन दिया। अब देखिए यहाँ पे हमें ज्वाइंट करना है, तो ये नहीं कि आप इधर से फंदे को एकदम टाइट खींचे और इधर पे एकदम टाइट खींच के ज्वाइंट करें, एकदम हल्के हाथों नॉर्मल बुनते हुए जैसे हम बुनते हैं उस तरह से हमने इसे ज्वाइंट कर देना है। ये देखिए ये हमने सभी फंदे को इकट्ठा बुन दिया। ये हमारा हो गया बैक का पल्ला। बस अब जैसे हमने इधर अपना डिजाइन डाला था सेम वैसे ही डाल देंगे। सबसे पहले हमने चार फंदे से स्टार्ट किया था तो इधर भी हम चार फंदा बुनेंगे। देखें एक, दो, ये तीन और ये चार, हमने चार फंदा बुना। अब पांचवें फंदे पे हमने नेट डाली थी तो यहाँ पे भी हम पांचवें फंदे पे नेट डाल देंगे। ये देखें इस तरह से। फिर हम इसे फ्रंट पे करेंगे और यहाँ इस फंदे पे नेट डाल देंगे। फिर हम इसे फ्रंट पे करेंगे और जो फंदे यहाँ पे बच गए हैं उन सभी को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए सेम पैटर्न हमारा रिपीट हो रहा है, कोई चेंजेस नहीं। ये देखिए ये हो गया। अब यहाँ से मैं व्हाइट कलर लगा लूंगी और व्हाइट कलर से बुनूंगी और सेम जैसे हमने इधर बुना था वैसे ही हम इधर भी बुन के तैयार करेंगे। चलिए मैं इसे बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने बैक पल्ले को भी उतना ही बुन के हो गया, ये हमारा कंप्लीट हो गया, कंप्लीट कर दिया इसे हमने। और इसकी स्टिचिंग मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दी थी वीडियो की, इसकी सिलाई मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दिखा दी थी। तो ये हमारा हो गया, इसे हटा देती हूँ। और अब ये देखें ये हमने ले लिया है पैंट के लिए। तो पैंट के लिए हमने यहाँ पे टोटल 45 फंदे डाले हैं। छह नंबर के कान्हा जी के लिए हमने 45 फंदे डाले हैं। जीरो साइज में आपको 15 डाले हैं, एक नंबर में 20, दो नंबर में 25, तीन नंबर में 30, चार नंबर में 35, पांच नंबर में 40, छह नंबर में 45, सात नंबर में 50, आठ नंबर में 55, नौ नंबर में 60 और 10 नंबर में पैंसठ फंदे डाले हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे बुनेंगे। तो पहली सिलाई हम इस तरह से सीधा बुनेंगे, सीधा उल्टा हमें यहाँ पे बुनना है। ये देखें ये इस तरह से हमने इसे बुन के निकालना है। ये ऐसे करके हम बुनेंगे, बहुत ही सिंपल सा तरीका है। ये देखें, और पैंट भी मैं आपको एकदम इजी बताऊंगी, बहुत आसानी से आप इसे बनाएंगे। ये देखें इस तरह से हम यहाँ सभी फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक सिलाई सीधी सीधी निकाली। अब उल्टी साइड हम उल्टा उल्टा बुन के ये सिलाई निकालेंगे। सीधी साइड हमें सीधा बुनना है और उल्टी साइड हमें ये देखें इस तरह से उल्टा बुनना है।
ये ऐसे करके हम इसे बुनेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे आठ दस सिलाई बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको बता दूँगी कि मैंने इसमें कितनी सिलाइयाँ बुनी हैं और सभी साइज़ में आपको कितनी कितनी सिलाइयाँ बुननी है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे बुन दिया है, ये उल्टी साइड से उल्टा और सीधी साइड से हमने इसे सीधा बुन दिया है। ये देखिए ये इस तरह से हमने यहाँ पे टोटल पंद्रह सिलाई बुनी है। छह नंबर के कान्हा जी के लिए पंद्रह सिलाइयाँ बुनी है और ज़ीरो साइज़ के लिए आपको पाँच सिलाई, एक नंबर के लिए छह सिलाई, दो नंबर के लिए सात सिलाई, तीन नंबर के लिए नौ सिलाई, चार नंबर के लिए ग्यारह सिलाई, पाँच नंबर के लिए तेरह सिलाई, छह नंबर के लिए पंद्रह सिलाई और आठ नंबर के लिए देखें उन्नीस सिलाइयाँ बुननी है, नौ नंबर के लिए इक्कीस और दस नंबर के लिए तेईस। आप ये देख लें, ये वीडियो में नहीं आ पाया, आप देख लें, एक बार स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं यहाँ से। तो इतनी सिलाई आप बोलें और इसके बाद हमें क्या करना है, इसे हम आधे आधे पे डिवाइड कर लेंगे। मतलब यहाँ पे देखें इस तरह से आप गिन सकते हैं कि आधा किस तरह से आएगा आपका। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, मतलब कि बाईस फंदे पे हमें इसे बुनना है। एक फंदा हमारा जो एक्स्ट्रा आ रहा है वो या तो हम इस साइड ले लेंगे या उस साइड, तो इस साइड भी आप ले सकते हैं। हमें यहाँ पे टोटल बाईस फंदे बुनने हैं। चलिए इधर ही हम ले लेंगे, तेईस फंदे बुन लेंगे। ये देखें ये इस तरह से हमें बुनना है, उल्टा उल्टा तेईस फंदों तक। ये देखिए ये इस तरह से हम यहाँ पे टोटल तेईस फंदे बुनेंगे। अभी तक मैंने यहाँ पे छह फंदे बुने हैं। ये सात आठ नौ दस, ये हमारा ग्यारहवां, बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस और ये हमारा तेईस। हमने यहाँ पे तेईस फंदा बुन दिया। अब हम इसे यहाँ से ऐसे पलट लेंगे। ये यहाँ के बचे हुए बाईस फंदे हम बाद में बुनेंगे, पहले हम एक साइड का पैर बुनेंगे। तो देखिए ये सीधा हमें बुनना है, यहाँ से हमें और इतनी दूर हम यहीं से पलट आएँगे। तेईस तेईस फंदे ही हमें लेके चलना है स्टार्टिंग में। अब देखिए ये तेईस फंदे को हम इस तरह से सीधा बुनेंगे, ऐसे करके हमें बुनना है। ये देखें तो ये तेईस फंदे को हम यहाँ पे सीधा बुनेंगे, फिर उल्टी सिलाई में उल्टा बुनेंगे, तेईस ही फंदे बुने, फिर आते वक्त सीधा बुनेंगे। तो यहाँ पे टोटल हमें इस तेईस फंदे को चार सिलाइयाँ बुननी, एक सिलाई हमने बुन दी है, दूसरी हमारी चल रही है, इसके बाद दो सिलाई और बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊँगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इन तेईस सिलाइयों को चार, तेईस फंदों को चार सिलाइयों तक बुन दिया है। अब यहाँ पे हम व्हाइट कलर लगाएँगे और व्हाइट कलर से भी हम चार पांच सिलाई बुनेंगे, लेकिन व्हाइट कलर से हमें दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनना है, सीधा नहीं बुनेंगे। ये हम बॉर्डर की तरह बुनेंगे इसे। ये देखें यहाँ से ये हमने ऊन को लगाया, उल्टी साइड तो उल्टा रहेगा ही, बस इसी तेज फंदे को बुनना है। ये देखें ये उल्टी साइड तो हमारा उल्टा रहेगा ही।
ये इस तरह से मैं आपको बुन के दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये एक साइड तो हमें उल्टा बुनना ही है, सभी तेईस फंदे तक ही हम बुनेंगे। किसी को कोई कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं इसे अच्छे से बुन बुन के दिखा दे रही हूँ, जैसे आप सभी लोग इसे बहुत आसानी से बना सकें। बहुत इजी तरीके की ड्रेस है ये और बहुत आसानी से बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखें, ये हम इस तरह से तेईस फंदे तक इसे बुनेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये एक सिलाई बुन ली। अब हम यहीं से इसे टर्न कर लेंगे और अब इधर से भी हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। ऐसे हम यहाँ पे इसे चार सिलाइयों तक बुन के और घटा देंगे। चार सिलाइयों तक बुन के पांचवी सिलाई में हम इसे घटा देंगे। और सेम चीज हमें अपने इस फंदे के साथ भी करनी है। इन बाईस फंदे को भी हम पहले चार सिलाई उल्टा सीधा रेड कलर से बुनेंगे, फिर चार सिलाई हम व्हाइट कलर से बुन के घटा देंगे। चलिए मैं इतना काम कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे अपनी पैंट रेडी कर दिया। इस तरह से हमने दूसरी साइड भी सेम तरीके से बना दिया है। और यहाँ पे देखिए, हमने कैप के लिए भी बुनाई कर ली है। हमने स्टार्टिंग में यहाँ पे पैंतीस फंदा डाला, चार सिलाइयाँ ऐसे उल्टी उल्टी बुनी और उसके बाद हमने यहाँ पे टोटल बारह सिलाइयाँ ऐसे सीधी सीधी बुनी है, मतलब बारह चार सोलह। हमने यहाँ पे टोटल सोलह सिलाइयाँ बुनी है। आपको भी स्टार्टिंग में चार सिलाइयाँ बुननी है और उसके बाद मैं आपको बता देती हूँ कितनी कितनी सिलाई बुननी है। टोटल आपको सोलह सिलाइयाँ बुननी है। फिर बाद में आपको मैं आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। मैंने मेजरमेंट चार्ट कहाँ रखा। अब आप यहाँ पे एक सभी साइज के लिए कैप के लिए देख लें। जीरो साइज में आपको टोटल सात सिलाई बुननी है, जिसमें से आप दो व्हाइट कलर से बुन लें और बाकी की पांच सिलाइयाँ रेड कलर से बुन लें। फिर एक नंबर में आपको आठ सिलाइयाँ बुननी है, दो नंबर में आपको नौ, तीन नंबर में दस, चार नंबर में बारह और पांच नंबर में चौदह। इन सभी साइज तक आप सिर्फ दो दो सिलाइयाँ बुने व्हाइट कलर से और बाकी का अपना रेड कलर से बुन लें। और छह नंबर में हमने सोलह सिलाई बुनी आपके सामने ही। सात नंबर में हमने अठारह सिलाई बुनी है, इसमें से आप चार सिलाई बुन लें व्हाइट कलर से और बाकी की बची चौदह सिलाइयाँ हम रेड कलर से बुन लेंगे। और इस, इन सब में अब आपको चार चार सिलाई बुननी है। आठ नंबर में आपको बीस सिलाई टोटल बुननी है, नौ नंबर में बाईस सिलाई टोटल और दस नंबर में आपको चौबीस सिलाइयाँ टोटल बुननी है। तो इस तरह से मैंने आपको कैप का मेजरमेंट भी बता दिया। अब इन सभी की स्टिचिंग और पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था, फिर भी मैं यहाँ पे एक क्लिप शेयर कर देती हूँ आपसे, क्योंकि काफी सारे लोग वीडियो स्किप करके देखते हैं तो उनको नहीं समझ में आता है। तो मैं यहाँ पे आपको एक क्लिप दे देती हूँ, आप देख लें किस तरह लग रही है पोशाक पहनाने के बाद। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये ड्रेस पहना दी है इनकी। आप देखें पीछे से भी इनकी पोंचो बहुत ही अच्छी लग रही है और ये जो डोरी आ रही है इसे हम हटा देंगे और यहाँ से ये पूरा इसे ऐसे ओपन कर लेंगे। ये देखें बैक साइड से भी ये कितनी अच्छी लग रही है। आप चाहें तो बैक साइड पे भी स्टोन बटन्स लगा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। और फ्रंट साइड से आप देखें इस तरह का लुक आ रहा है। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।